हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे बहुत ही काम की वीडियो शेयर कर रही हूँ, रोस्टेड wheat Dalia. यानी हम घर पर दलिए को कैसे रोस्ट कर सकते हैं और साथ ही हम उसको पूरे साल के लिए कैसे स्टोर करके रख सकते हैं, आज मैं आपसे वही वीडियो शेयर करूँगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें और इसी तरीके से नई नई डिश देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए अब हम देखते हैं कि हम किस तरीके से दलिए को आसानी से रोस्ट कर सकते हैं। इसके लिए मैंने एक किलो बाज़ार का ये दलिया लिया है, पैक दलिया है, ये बिना भुना दलिया है। अब इस दलिए को हम जो है वो कढ़ाई में रोस्ट करेंगे। मैंने microwave में किस तरीके से दलिया रोस्ट कर सकते हैं वो पहले इसकी वीडियो डाली हुई है, जो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। अब एक कढ़ाई ली, हैवी कढ़ाई लेंगे हम थोड़ा सा जिसका तला मोटा हो। अब उसमें इस दलिए को हम पलट देंगे। अब गैस को हम फुल कर लेंगे और फुल करने के बाद अब इस दलिए को हम इस तरीके से चलाएंगे। शुरू में चूँकि गैस हमारी कढ़ाई बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होती है तो हम आराम से धीरे धीरे चला सकते हैं, परंतु जब हमारी गैस अच्छी, कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाएगी तो उसके बाद हमें इसे इस तरीके से चलाना पड़ेगा कंटिन्यूस। गैस हम फुल ही रखेंगे क्योंकि हमारी कढ़ाई भी काफ़ी हैवी है। तो इस तरीके से देखिए हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। इसमें हमने बिल्कुल भी ऑयल का यूज़ नहीं किया, यानी हमको एकदम इसको ड्राई roast करना है, क्योंकि अगर हम कोई भी अगर ऑयल यूज़ करेंगे तो बाद में वो ऑयल की जो खुशबू होगी वो इसको ख़राब कर देगी। और चूँकि हमको इसको पूरे साल के लिए स्टोर करना है तो हमें इसको एकदम ड्राई roast करना है। तो देखिए इस तरीके से जब हम भूनते जाएंगे थोड़ा थोड़ा सा इसका कलर भी चेंज होने लगा है। तो करीब इस तरीके से ये पंद्रह मिनट के करीब इसको भुनने में दलिये को लग जाते हैं। जब ये थोड़ा इसमें खुशबू आने लगेगी, हल्का हल्का दलिया भुनने लगेगा, फिर हम थोड़ी सी गैस को स्लो कर देंगे और उसके बाद हम इसको लगातार चलाएंगे। हल्का हल्का कलर इसका चेंज होने लगा है। और जब दलिया हमारे पास roast किया हुआ होता है तो आप देखिए आप इससे कितनी सारी रेसिपीज़ तुरंत ही बना सकते हैं। इजी कुकिंग के लिए ज़रूरी है कि हम जो है कुछ चीज़ों को पहले से तैयार करके रखें। एक तो पूरे साल आपको इसको छानना नहीं पड़ेगा। बहुत सारी रेसिपीज़ मैंने इसके लिए तैयार की हैं। देखिए दलिया हमारा roast हो चुका है, ठंडा करने पर इसको डब्बे में भर देंगे। और ये मेरी अलग रेसिपीज़ हैं जो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके देख सकते हैं। Meetha Dalia कैसे बना सकते हैं, microwave में दलिया कैसे बना सकते हैं। Thank you.